Buying से पैसे निकालना या जामा करनी है कई मीडियमें उसमें इक मीडियमें चैक द्वारा तो आज हम आपको बताते हैं कि इस चैक करते हैं कि काय TOM बना देंता है आए फूर डिटेल जानते हैं जिसकिसी को आप चेक दे रहे हो तो उसको भी पता होना चाहिए और आपको भी पता होना चाहिए की इस चेक की बैलेटी सिर्फ मात्र और तीन मेहने रहती है तो मैं आज कि दे डाल देता हूं अंच πर दूर जिसके नाम पर उसका आप डिखला होगा अगर आप तो कर रहे हैं तो आप यहां आ पसे स्वयम उसके नीचे आपको आप क्यों अब की कि उंपा सकते हैं कि उसको सब्डorama कहा fast represented nigga सबस्क्राइब कर दें कि नजट सब्सक्राइब और भी इसको आंब युटे रहे हैं दो खायन करदेशे। डबल लाइन करने से यह होगा कि वह सी आपको कैस नहीं करा पाएगा फिर और एकाउंट में जमा होगा उसके अगर कैस लेना चाहता है तो फिर आपको आपको आप लाइन नहीं कीचे तो वह अपना एक आईडी काइट के फोटो कापी ले जाकर के अपना काईटे हैं किलियर करा सकता उसको हाँ तो हाँ कैस मिल जाएगा ये बाद किसी को भी चेक देने से पहले आप उसका रिकार्ड जरूर रखे क्योंकि भाविस में आप उस चेक को कैंसल भी करा सकते हों तो आपके पास चेक नंबर रहना जरूरी है तो उसके लिए आप उसको रिकार्ड रखना जरूरी है तो इसमें स्क्नमर निखना है फिर उसको रेट रखना किसको देना और इतना और किसका अधने मोर देना यह लिखना है और उसके बाद ये यह माई ये स्यार कोड होता है और उसके बाद ये आरबी आई का एकाउंड नंबर होता है उसके बाद सबसे लाश्ट में जो लिखा रहता है राइट सेट और आपकी ट्रांजेक्शन आईडी होती है हम लोगों से कभी कभी कैंसल चेक मंग लिया जाता है तो चrek क्या करता है कि एक जिसपे दो बेड़ी लाइन खीचती जिए और उस पर आपना धाल सिगूर्टकर कर दिछी ये होता है चाहते हैं यह सुर करना चाहते हैंipped by वाले कि आप का ही एकाउंट है और आपकी डाउंच क्या है उसमें आपकी ऑस चेक में यह लिखा रहता है कि आपको अपनी एक आईडी की फोडोकापी ले जानी है, उसके बाद वो आपको हाथ हाथ कैस्ते देगे, अगर उस चेक में कोने बेर डबल क्रास है, तो आप उसको एकाउंट में क्लियर क्रा सकते हैं, उसके लिए आपको एक जमा पर्ची भरना पड़ेगा, और उसमें आप चेक नमबर डाल सकते हैं और उसके बाद चेक के साथ चमा कर देंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा